RLP chief Hanuman Beniwal के छोटे भाई और खींवसर विधानसभा सीट से RLP के विधायक नारायण बेनीवाल एक सड़क हादसे में घायल हो गए। बताया जा रहा है कि यह हादसा अलवर के शाहजहांपुर बॉर्डर के पास हुआ। शाहजहांपुर में किसानों के धरना स्थल से लौट रहे खींवसर विधायक नारायण बेनीवाल की गाड़ी की सामने से आ रही पिकअप से सीधी टक्कर हो गई। हादसे में नारायण बेनीवाल की कार पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही RLP के नेता और कार्यकर्ता मौके पर पहुंचे और नारायण बेनीवाल को बहरोड़ के कैलाश अस्पताल में भर्ती करवाया गया। इस हादसे में विधायक नारायण बेनीवाल समेत कई अन्य लोग भी घायल हो गए, जो लोग नारायण बेनीवाल के साथ उनकी कार में सवार थे। फिलहाल सभी घायलों का इलाज चल रहा है, सबकी हालत स्थिर बताई जा रही है।
उनको जो फर्स्ट एड थी, उनकी ज़्यादा चोट नहीं है, गाल वाल पे कोई थोड़ा चोट है, जितनी भी चोट है उनका इलाज चल रहा है और कोई ऐसी कोई बात नहीं।
सर किससे एक्सीडेंट हुआ कुछ पता लगा तो?
कोई पिकअप से एक्सीडेंट हुआ है, जो आमने सामने की टक्कर बता रहा, वो तफ्तीश का विषय
तो जयपुर जा रहे थे कहीं से?
नहीं। ये कोई शाहजहाँपुर इलाके में कोई वहीं खाना वाना खा के वापस धरना स्थल पे जा रहे थे।
जिस जगह पर यह हादसा हुआ वहां मौजूद कुछ चश्मदीदों का कहना है कि RLP विधायक नारायण बेनीवाल की गाड़ी रॉन्ग साइड से आ रही थी, जिसकी वजह से पिकअप से उनकी गाड़ी की आमने सामने की टक्कर हो गई। मौके पर मौजूद लोग इस हादसे के लिए विधायक की गाड़ी के ड्राइवर को ही जिम्मेदार बता रहे हैं।
NARAYAN BENIWAL की रॉन्ग साइड गाड़ी आ रही थी, पिकअप वाला सही चला रहा था और वो गाड़ी एक्सीडेंट होगी पिकअप में रॉन्ग साइड से।
जी। फिर उनके एमएलए साहब के आपको देखा कहाँ लगी है?
वो किसको सर में लगी, आँख पे हल्की सी लगी है और एक राजस्थान विधानसभा लिखा हुआ है, स्कॉर्पियो गाड़ी आई और उनको बैठा के हॉस्पिटल ले गई है।
आँख के पास। हॉस्पिटल लगी वो। वैसे इसी में फॉर्चूनर में बैठे थे, आगे बैठे थे।
हाँ जी, हाँ जी।
इस हादसे में घायल 5 लोगों का बहरोड़ के कैलाश अस्पताल में इलाज चल रहा है। वहीं विधायक नारायण बेनीवाल को भी ज्यादा चोट नहीं आई थी, उन्हें भी इलाज के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर इस हादसे की जांच शुरू कर दी है। rajasthan tak के लिए अलवर से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।